Hello and welcome back to your channel Study Path. Study Path में आप सभी का स्वागत है और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे एग्रीकल्चर और एग्रीकल्चर के अंदर जो भी टॉपिक है वो हमारा पल्सेस है। तो आप सभी को पता है कि इंडिया एक लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है पल्सेस का और कंज्यूमर भी कह सकते हैं हम, मतलब उत्पादन भी, उत्पादन के मामले में दालों का सबसे बड़ा कहा जाता है इंडिया के अंदर सबसे ज़्यादा दाल उत्पादन होती है और कंज्यूमर भी इंडिया के अंदर है। जो भी हम वेजिटेरियन डाइट लेते हैं उसमें सबसे बड़ा पोर्शन पल्सेस अपना रोल निभाती हैं, दालें जो कि है। अब सबसे ज़्यादा प्रोटीन हमें दालों से मिलता है क्योंकि इंडिया के अंदर दाल सबसे ज़्यादा उगाई जाती हैं। तो कौन-कौन सी ऐसी दालें हैं जो इंडिया के अंदर उगाई जाती हैं? तुर, उड़द, मूंग, मसूर, पीस, ग्राम, ये सभी तरीके की जो दालें हैं वो इंडिया के अंदर उगाई जा-, उगाई जाती हैं। अब हम कैसे आइडेंटिफाई करें कि कौन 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 सी दाल जो है वो खरीफ सीज़न और कौन कौन सी रबी सीज़न में उगाई जाती है? तो पल्सेस पहले तो जान लेते हैं कि पल्सेस को बहुत ही कम मॉइस्चर चाहिए होता है, ना के बराबर चाहिए होता है और ड्राई सबसे मतलब सूखी सूखा हुआ वहाँ पर भी दाल जो है वो सर्वाइव कर सकती हैं। अब हमको ये तो पता है कि जो दालें होती हैं वो लेग्यूमिनस क्रॉप होती हैं। लेग्यूमिनस क्रॉप मतलब हम बायोलॉजी पढ़ेंगे, ये इस तरह की क्रॉप होती है जो कि सॉइल की फर्टिलिटी को पूरा मेंटेन करके चलती है, नाइट्रोजन फिक्सेशन करके, है ना। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो दालें करती हैं। लेकिन इसमें एक दाल ऐसी है जो नाइट्रोजन फिक्सेशन का सॉइल के अंदर काम नहीं करती है, एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन ना लेकर वो सीधा फिक्सेशन नहीं करती है, वो है अरहर। तो कौन-कौन सी मेजर फूड प्रोड्यूसिंग स्टेट्स हैं इंडिया के अंदर? तो मध्य प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, इन सभी जगहों पर पल्सेस को उगाया जाता है। अब बात करेंगे हम फूड क्रॉप्स की। तो food crops other than the grains, अब देखिए यहाँ पर ग्रेन्स मतलब जो वीट वगैरह हो गया, राइस वगैरह हो गया, जो इनके अलावा अब कौन-कौन सी क्रॉप्स हैं जो इंडिया के अंदर उगाई जाती हैं। तो पहली है शुगर केन। ये tropical as well as sub tropical यानी कि हॉट और मॉडरेट दोनों क्लाइमेट में ये सर्वाइव कर सकती है, जिसमें ह्यूमिड वाला क्लाइमेट हो, और इनको जो टेम्परेचर चाहिए होता है वो 21 डिग्री सेल्सियस से लेके 27 डिग्री सेल्सियस के बीच में चाहिए होता है। एनुअल रेनफॉल यहाँ मतलब हर सालाना जो रेनफॉल चाहिए होती है ना 75 सेंटीमीटर से लेके 100 सेंटीमीटर के बीच में चाहिए होती है। और इरिगेशन जो है वो लो रेनफॉल वाले रीजन में रिक्वायर्ड होता है। It can be grown in the variety of soil needs and manual labour. अब देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे ज़्यादा इस शुगर केन गन्ने को जो भी उगाने की जो भी ज़रूरत होती है उसमें मैनुअल लेबर की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, मतलब बाहर से कर्मचारियों को बुलाकर फिर इस पर हार्वेस्ट किया जाता है। तो इसमें मैनुअल लेबर मतलब हाथों का काम ज़्यादा है, तो पहले से उगाया भी हाथों से जाता है और हार्वेस्ट भी इसे हाथों से ही किया जाता है। तो इंडिया के अंदर सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है, प्रोड्यूसर है शुगर केन का आफ्टर ब्राज़ील। तो ब्राज़ील के बाद दूसरे नंबर पे ही इंडिया आता है शुगर केन के मामले में, यानी कि ब्राज़ील में सबसे ज़्यादा शुगर केन उगाई जाती है। अब देखिए इससे क्या क्या बन सकता है, खंडसारी, मुला, मोलासेस, शुगर, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो बन सकती हैं किससे, शुगर केन से। अब देखिए यहाँ पर मोलासेस मतलब एक तरीके से चाशनी टाइप में हो गया, कॉफ जो बिल्कुल मतलब चॉकलेटिक पेस्ट कह सकते हो आप। आप गूगल कीजिए आपको समझ में आ जाएगा। और खंडसारी एक तरीके से ब्राउन शुगर सी होती है, ब्राउन कलर की होती है, होती चीनी है पर ब्राउन कलर की होती है थोड़ी सी। अब major sugar cane producing states कौन कौन सी हैं? उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, बिहार, तेलंगाना, बिहार और पंजाब एंड हरियाणा। अब देखिए ऑयल सीड्स के बारे में आ जाते हैं। अब हम बात कर रहे हैं हटकर किसकी, ग्रेन के अलावा, तो शुगर केन आपको समझ में आएगा, ऑयल सीड के बारे में जान लेते हैं। तो in 2016 India was the second largest producer of groundnut in the world after China. तो चाइना के जस्ट दूसरे नंबर पे ही सबसे ज़्यादा उत्पादन ऑयल सीड के मामले में 2016 में कौन कर रहा था? इंडिया। तो इसके अंदर सबसे ज़्यादा रैप्स जो रेप सीड होती हैं वो production India was third largest producer in the world. अब देखिए रेप सीड के मामले में इंडिया तीसरे नंबर पर आता था वर्ल्ड में, पहले कनाडा फिर चाइना 2016 में। अब different different oil seed oil seed जो होती है, है ना, वो कवर अप करती हैं approximate twelve percent of the total cover area of the country, यानी कि बारह परसेंट एरिया जो है वो सिर्फ पूरे कंट्री का इंडिया के अंदर वो सिर्फ ये सीड्स जो हैं ऑयल सीड्स वो कवर करती है। अब इसके अंदर इंडिया के अंदर क्या क्या उगाया जाता है? Ground nut, mustard, coconut, sesame जिसे तिल कहते हैं, सीसमम, और सोयाबीन और castor seed, cotton seed, linseed seed, sunflower. तो these all are the seeds which are edible in nature and they are use for cooking as as well as, है ना। तो खाना बनाने के लिए भी और एडिबल खाने योग्य भी होती हैं ये सारी सीड्स मोस्ट प्रोबेबली। अब ग्राउंड नट हम कह सकते हैं खरीफ क्रॉप है और मतलब गर्मियों के समय में इसे उगाया जाता है और सबसे ज़्यादा मेजर ऑयल सीड्स भी माना जाता है ग्राउंड नट को। हम कहते हैं ना कोकोनट वगैरह जो पेड़ से तोड़ के आते हैं, केरला वगैरह में हम चले जाएँ। फिर गुजरात जो है वो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ग्राउंड नट का, किसके बाद? राजस्थान, आंध्र प्रदेश के बाद 2016 और 17 में। सिमिलरली लिनसीड और मस्टर्ड इन दोनों को हम रबी क्रॉप भी कहेंगे, है ना। ये रबी क्रॉप है मतलब विंटर में ही उगाए जाते हैं। और सीसमम खरीफ क्रॉप है नॉर्थ में और रबी क्रॉप है साउथ इंडिया, यानी कि सीसमम को खरीफ क्रॉप कहते हैं नॉर्दर्न साइड में और रबी क्रॉप को किसी विंटर के टाइम पर उगाते हैं तो यहाँ पर इसे रबी क्रॉप कहते हैं साउदर्न इंडिया में। कास्टर सीड जो है वो भी हम कह सकते हैं रबी क्रॉप और खरीफ क्रॉप दोनों के अंदर आता है, मतलब ये विंटर में भी उगा सकते हैं और गर्मियों में भी उगा सकते हैं। अब बात करेंगे टी कल्टीवेशन की, तो टी कल्टीवेशन एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल है इंडिया के अंदर। सभी को पता है कि ये एक बेवरेज क्रॉप है, यानी कि चाय पीने के लिए सबसे ज़्यादा काम होता है और ब्रिटिशर्स के टाइम से चलती आ रही है चाय। इंट्रोड्यूस तो ब्रिटिशर्स ने ही किया था क्योंकि उस टाइम पर कॉफ़ी पीते थे और यहाँ पर आसाम के अंदर फिर टी का हुआ उत्पादन। Today most of the tea plantation are own by Indians. अब सब बहुत सारे प्लांटेशन जो है टी के आसाम के अंदर वो भी इंडियंस के द्वारा ही है। और इसमें जो टी प्लांट्स ग्रोथ मतलब जो पेड़ है टी है वो कहाँ कहाँ उग सकते हैं, ट्रॉपिकल रीजन में, सब ट्रॉपिकल रीजन में, यहाँ सभी देखने के लिए सारे मिलते हैं।
अब इनको हम डीप और वेल फर्टाइल ड्रेन में इनको मतलब जहाँ पर ये उगाए जाते हैं वो सॉइल मतलब ह्यूमस के अंदर रिच होनी चाहिए, ऑर्गेनिक मैटर मतलब बहुत अच्छी होनी चाहिए उस मामले में, तभी वहाँ पर टी हो पाती है। अब देखिए आप टी कल्टीवेशन किस तरीके से हो रहा है इन पहाड़ों पर, इस तरीके से इनका चाय के बागान होते हैं। फ्रीक्वेंट शावर इनको चाहिए होता है, हर टाइम समय इन्हें डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए होता है। फ्रीक्वेंट शावर मतलब हर कुछ समय में हल्की हल्की बारिश की बूंदें इनको चाहिए ही होती हैं। टी में सबसे ज़्यादा काम जो है वो हाथों का होता है, मैनुअल लेबर की ज़रूरत होती है, तो इसलिए इधर सबसे ज़्यादा स्किल्ड लेबर की और सस्ती लेबर की ज़रूरत चाहिए होती है। तो इसको अबंडेंट हम कह सकते हैं। चाय के बागानों में सबसे ज़्यादा एक तो लेबर की ज़रूरत होती है, वो भी स्किल्ड होनी चाहिए, मतलब थोड़ी शार्प होनी चाहिए, कैसे इनको मैं तोड़ना है जिससे कि पत्तियों को कोई नुकसान नहीं हो। अब tea is process within the tea garden to restore its freshness. Major tea producing state कौन कौन सी है? Assam hill of Darjeeling, Jalpaiguri, West Bengal, Tamil Nadu, Kerala. Apart from Himachal Pradesh, Uttarakhand, Meghalaya, Andhra Pradesh, Tripura are also the tea producing state in the country. बात करेंगे कॉफ़ी के बारे में, तो कॉफ़ी इंडिया के अंदर इसका साइंटिफिक नेम है कॉफ़िया रोबस्टा। तो ये आप लोगों की बुक में तो नहीं दे रखा, लेकिन फिर भी आपको नॉलेज होनी चाहिए, नाम नहीं आएगा आपसे साइंटिफिक। तो रॉब कॉफ़िया रोबस्टा यानी कि अरेबिका कहते हैं, कॉफ़िया अरेबिका भी कह सकते हो आप इसे। तो India coffee is also known in the world for it good qualities. यहाँ इंडिया के अंदर जो कॉफ़ी है वो वर्ल्ड में भी काफ़ी ज़्यादा फेमस है। Arabica variety initially brought from Yemen. अब देखिए ये कॉफ़ी का जो अरेबिका नाम है, साइंटिफिक नेम है अरेबिका, एक वैसे तो ये लेटिन वर्ड है और ये साइंटिफिक नेम इसलिए क्योंकि इसका नाम कॉफ़ी रोबस्ट अरेबिका है और ये यमन से आई थी, सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुई थी। अब यहाँ इंडिया के अंदर और कई सारे वर्ल्ड में कई जगहों पर इसकी ग्रेट डिमांड थी। तो इनिशियली इसका कल्टीवेशन जो है वो बाबा बुदान हिल्स के अंदर हुआ था, जो कि असम के अंदर है। फिर इसका कल्टीवेशन नीलगिरी हिल्स तक कन्फाइंड रहा, मतलब ये पहाड़ी इलाका है और यहीं सबसे ज़्यादा टी वाला जो है, कॉफ़ी वाला जो है वो उगता है। Even today we can say in Karnataka, Kerala and Tamil Nadu the practice is also going on for cultivation of coffee. अब देखिए हॉर्टिकल्चर क्रॉप के बारे में बात करते हैं तो 2016 में India was the first second largest producer of fruits. अब देखिए हॉर्टिकल्चर मतलब क्या होता है, वैरायटी ऑफ फ्रूट, फ्रूट्स को प्रोड्यूस करना। तो 2016 में इंडिया सेकंड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर था फलों के मामले में आफ्टर चाइना। तो इंडिया के अंदर ट्रॉपिकल और टेम्परेट, ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट थोड़ा फेवरेबल है फ्रूट्स के लिए। तो जैसे मैंगो महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, उत्तर प्रदेश में, वेस्ट बंगाल में, बिहार में। संतरे मशहूर हैं नागपुर के, चेरापूंजी के, मेघालय के। केले जो है, बनाना जो है वो कहाँ है, केरला में, मिजोरम में, महाराष्ट्र में, तमिलनाडु में। लीची गुआवा उत्तर प्रदेश में, बिहार में पाइनएप्पल्स, मेघालय।
अंगूर जो है आंध्र प्रदेश के, तेलंगाना, महाराष्ट्र के, सेब, पियर्स, एप्रिकॉट, ये सब वॉलनट, ये कहाँ है? जम्मू कश्मीर वगैरह में मिलते हैं, तो इनकी डिमांड है, तो इन्हीं को हम बोलते हैं हॉर्टिकल्चर फ्रूट्स, है ना, क्योंकि ये डिफरेंट डिफरेंट वेराइटीज़ के फ्रूट होते हैं। I hope आप सभी को समझ में आया हो। अगला लेक्चर हम अगले एपिसोड में।